स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा आठ में विषय गणित की कार्यपुस्तिका प्रखर का आकलन नंबर ग्यारह। इससे पहले हमने विभिन्न आकलन और कार्यपत्रक कर लिए हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्रश्न नंबर एक है, दिए गए भिन्नों के चित्र निरूपण को मिश्रित भिन्न के रूप में लिखें। पहला देखिए देखिए चार पूरे पूरे हैं और एक आधा है तो चार और आधा मतलब चार सही एक बटे दो। अगला देखिए, तीन पूरे पूरे हैं और एक में से दो में भरे हुआ है, तीन में से तो कितना हो गया? तीन सही दो बटे तीन। अगला देखिए, दिए गए चित्र प्रदर्शन को अनुचित भिन्न और मिश्रित भिन्न के रूप में लिखें। देखिए, दो भरे हुए हैं और एक में से चार खाने हैं पूरे, उसमें से तीन भरे हुए हैं, तो दो सही कितने हो जाए? तीन बट्टे चार। आप इसको अनुचित भिन्न में बदलेंगे तो दो चौक आठ प्लस तीन ग्यारह बट्टे चार हो जाएगा। अगला देखिए, एक दो और तीन पूरे भरे हुए हैं, तीन लिख दिया और एक आधा भरा हुआ है, तो तीन सही एक बट्टे दो। अनुचित भिन्न में बदलने के लिए तीन दूनी छः और एक सात बट्टे दो। तीसरा प्रश्न देखिए, दिए गए अनुचित भिन्न को मिश्रित भिन्न में परिवर्तित करें। अट्ठाईस बट्टे पाँच, आप पाँच का भाग लगाएंगे, पाँच बार जाएगा, नीचे बचेगा शेषफल तीन और पाँच का आपने लगाया है तो क्या हो जाएगा? पाँच सही तीन बट्टे पाँच। अगला पैंतालीस बट्टे चार का क्या हो जाएगा? ग्यारह सही एक बट्टे चार और पचहत्तर बट्टे दो का हो जाएगा साढ़े सैंतीस, सैंतीस सही एक बट्टे दो। अगला प्रश्न है, दिए गए मिश्रित भिन्न को अनुचित भिन्न में बदलिए तो आठ पंजे चालीस प्लस दो बयालीस प्लस बयालीस बट्टे पाँच, बारह छिक्की बहत्तर और पाँच सतहत्तर बट्टे छः, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस बट्टे दो। अगला देखिए, दिए गए मिश्रित भिन्नों को संख्या रेखा पर दर्शाएं। तीन सही एक बट्टे चार, तो तीन तो पूरा लिखेंगे, उसके बाद में कितने भाग हैं? चार, तो उसमें से पहले भाग पे हम निशान लगा देंगे और उधर लिख देंगे तीन सही एक बट्टे चार। अगला देखिए, दस सही पाँच बट्टे आठ, तो दस तो पूरा और उसके बाद में आठ खाने बनाएंगे, उसमें से पाँचवें खाने पे निशान लगाएंगे और उधर लिख देंगे दस सही पाँच बट्टे आठ। छठा प्रश्न है, नीचे दिए गए भिन्नों का तुल्य भिन्न लिखिए। दो बट्टे तीन, दोनों को ऊपर नीचे दो से गुना कर दीजिए, चार बट्टे छः। पाँच बट्टे सात, दोनों को ऊपर नीचे दो से गुना किया, दस बट्टे चौदह। इसी प्रकार एक बट्टे तीन का हो जाएगा दो बट्टे छः। अगला देखिए, भिन्नों में परस्पर तुलना करके छोटा बड़ा में प्रयुक्त चिन्ह लगाएं। इन दोनों में से बड़ा कौन है? एक बट्टे दो, एक बट्टे दो की तरफ खुला वाला निशान लगाएंगे। अगला देखिए, पंद्रह बट्टे चार बड़ा है, पंद्रह बट्टे चार की तरफ मुंह खोल देंगे। अगला देखिए, पंद्रह बट्टे सात बड़ा है तो पंद्रह बट्टे सात की तरफ मुंह खुला रखेंगे। अगला देखिए, चालीस बट्टे छः बड़ा है तो इधर मुंह खोल देंगे। तो बच्चों ये था हमारा आकलन नंबर ग्यारह कक्षा आठ के लिए। जुड़े रहे चैनल से, धन्यवाद।